नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। बात करेंगे IDEA की। दोस्तों एक चीज़ आपको बताएंगे आगे बढ़ने से पहले, टीम वाले छांटते हैं कि किस, अ, स्टॉक पर सबसे ज़्यादा क्वेरी आई हुई है, हमें भेजा जाता है तो हम आपको, अ, मतलब यकीन नहीं होगा कि IDEA को मैं काफ़ी दिनों से इग्नोर कर रहा हूँ। काफ़ी दिनों का मतलब जब IDEA यहाँ पर गिरा था तब भी काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज थी, फिर यहाँ, लेकिन आज ऐसा हुआ कि IDEA पे क्वेरी जो है वो एक्यूमुलेशन हो करके एक हफ्ते में जो इसके बाद दूसरा स्टॉक आता है उससे डबल हो गई। तो हमने कहा कि इस पे वीडियो बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं आपके सामने वीडियो हाजिर कर रहा हूँ। आप एक चीज़ समझ गए होंगे कि हमारा पैटर्न वीडियो बनाने का किस चीज़ पे होता है, ठीक है। कुछ टॉपिक्स खुद से सिलेक्टेड होते हैं और ज़्यादातर टॉपिक्स आप ही लोगों की जो क्वेरीज आती हैं वेबसाइट पर वहाँ से आती है। अब एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, क्वेरीज क्यों बढ़ती हैं ये भी तो समझना ज़रूरी है। भाई साहब स्टॉक ऊपर से 30-35% गिर चुका है इसलिए क्वेरीज बढ़ रही हैं। यहाँ पर भी गिरा था और यहाँ पर भी गिरा हुआ है 35% नीचे। आज भी स्टॉक जो है 4-5%, जी हाँ एक मिनट मैं कंफर्म कर लेता हूँ, आज भी स्टॉक क्लोज टू 4% के आसपास की गिरावट दिखा रहा था। जी हाँ 3% के आसपास की, मुझे लगा कि एक समय था 4-5% डाउन। अब सोचिए कि IDEA जैसे स्टॉक पे सबसे ज़्यादा क्वेरीज, इसका मतलब आप समझ पा रहे हो। देखो जिनके पास स्टॉक है आपने कोई गुनाह नहीं कर दिया है। क्यों नहीं गुनाह किया मैं आपको समझाता हूँ, क्योंकि टीबिया, टीवी वाले, टीबिया वाले, <laughs> टीविया, पीलिया सुना था, टीबिया नहीं, वैसे टीबी भी एक बीमारी होती है। <laughs> आगे बढ़ते हैं। हाँ टीबी बीमारी होती है तो बच के रहिएगा टीबी से, दोनों, इससे भी बच के रहिएगा, इससे भी बच के रहिएगा। बीमारी है जिसको लग गई उसका पैसा बर्बाद, समझे। तो थोड़ा सा सावधानी बरतिए। इसका भी फ्री में इलाज सरकार देती है, इसका हम आपको फ्री में इलाज देते हैं। हमारे जैसे बहुत से लोग हैं, अच्छी बातें आपको बहुत से लोग हैं बताने वाले, उनको सुनिए ना, हमको मत सुनिए, अच्छे लोगों को सुनिए, अवेलेबल हैं इतना मुझे पता है। अब सोचिए कि टीवी वाले आपके साथ तब खड़े हो जाएंगे जब उनका बताया हो स्टॉक 50 से 60 हो जाएगा, लेकिन वो कभी आपके साथ नहीं खड़े होंगे जब उन्हीं का बताया हो स्टॉक 30% नीचे चला जाएगा, 40% नीचे चला जाएगा, जो कि अभी IDEA के साथ हुआ है। क्यों यहाँ पर आया हुआ है IDEA, बताने की कोई ज़रूरत है नहीं। जब भी कोई स्टॉक न्यूज वाली कैटेगरी में घुस जाता है तो आपको पता है उसके साथ क्या होता है, उसके अंदर ऑपरेटर्स एक्टिव हो जाते हैं, उठाकर पटकेंगे स्टॉक को, आप कुछ नहीं कर सकते। मैंने इस पे वॉल्यूम एनालिसिस भी दिया हुआ है इससे पहले वाली जो वीडियो थी। अभी एक चीज़ समझिएगा, ऊपर से नीचे इतना स्टॉक आया हुआ है, कोई कवर नहीं कर रहा है। कारण जानेंगे गिरावट का। देखो आर कॉम, ठीक है, एक कंपनी, ये आपको पता है, इतनी गिरी हुई कंपनी, मतलब, अ, प्राइस के हिसाब से भी, अ, नॉर्मली कंपनी बर्बाद, और फिर भी यहाँ पर लोग ट्रेड करते हैं। IDEA को मैं उस कैटेगरी में नहीं रख रहा हूँ, लेकिन, लेकिन, लेकिन एक चीज़ आपको समझनी है कि जिस तरीके से ऑपरेटर गेम वहाँ चलता है वही ऑपरेटर गेम यहाँ पे ही चलता है। ये कंपनी अनऑपरेशनल है, ये कंपनी तो अभी ऑपरेशनल है, भले नेगेटिव नेटवर्थ वाली कंपनी हो, लेकिन एक चीज़ आपको समझनी है कि यहाँ पर अभी स्कोप है कुछ बेटर हो जाने का, लेकिन बाजार स्कोप को नहीं देखती है, बाजार देखती है कि अभी क्लैरिटी है या नहीं। स्कोप तो हम कुछ भी मान लें कि 10 साल बाद सारे शेयर्स हो सकता है 5-5 गुना हो जाएं, स्कोप तो हर चीज़ का है ना, लेकिन क्लैरिटी किसके पास है उसको बाजार सम्मान देती है।
उसको बाजार 30 के पी पे, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120 के पी पे खड़ी करके रखती है, गिरने नहीं देती उस शेयर को बाजार। अब सोचिए आपका स्टॉक 35% नीचे है। रिलायंस की बात करें, स्पेक्ट्रम खरीदता है छप्पन हज़ार करोड़ का रिलायंस, एयरटेल खरीदता है अठारह हज़ार करोड़ का, ये दो हज़ार करोड़ खरीदते हैं। कारण आपको पता है, पैसा है ही नहीं, खरीदोगे कहाँ से? ठीक है, पैसा भी हो तो आप खरीद नहीं सकते क्योंकि आपके पास ढेर सारी रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, आपको बहुत सारे काम करने पड़ेंगे। भाई कर्जा लेकर बैठे हो, तुम नया सामान खरीदने जा रहे हो, आपका बैंक नहीं कहेगा ऐसे कि भैया साहब, भैया जी आपने हमसे कर्जा लिया हुआ है, आप नया नई गाड़ी खरीदने जा रहे हो, पहले हमारा कर्जा लौटाओ। तो ये सारी चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर तकलीफ है। अभी गिरावट के सबसे बड़े दुश्मन की बात करें तो वो है आरपू IDEA के लिए। भाई साहब जब आप अपनी इनकम ही नहीं बढ़ा पाओगे आरपू के through, average revenue per user, customer से आप पैसा खींच नहीं पा रहे हो। बिजनेसेस के लिए यही वर्ड यूज होता है, पता है, कस्टमर से पैसा चूसिए, खींचिए, ठीक। तो जब आप नहीं खींच पा रहे हो कस्टमर से पैसा तो आपका प्रॉफिट कहाँ से बढ़ेगा, ठीक। तो ओवरऑल सिनारियो में आपने क्या देखा, हम एक ऐसी कंपनी में घुसे हुए हैं, मैं अपने आप को भी लेकर बैठ रहा हूं कि चलो भाई मैंने भी शेयर खरीद लिया है तेरह रुपये पे, साढ़े तेरह रुपये पे, अभी यहाँ पर मुझे क्या करना चाहिए, बेचना है क्या? नहीं। क्यों नहीं बेचना है? क्योंकि भाई सपोर्ट अवेलेबल है, ठीक। अगर आपके पास इतनी क्षमता है कि आप यहाँ खरीद लो किसी टीवी वाले के निकम्मे के कहने पे, तो यहाँ बेचोगे क्यों? वो टीवी वाला निकम्मा भी आके बता सके तो उसकी मेहरबानी हो जाए। क्यों मेहरबानी हो जाए? क्योंकि बेचारा रिटेल इन्वेस्टर यहाँ एग्जिट कर जाएगा। इस जोन में बेचारा रिटेल इन्वेस्टर एग्जिट करेगा, बेचारा Innocent Investor एग्जिट करेगा। सोच कर देखिए, जो आपको यहाँ फंसाए उनमें इतनी काबिलियत नहीं यहाँ आकर बोल दें भाई साहब अब तो होल्ड कर लो, अब क्या बेचोगे, अब मत बेचना। लेकिन फिर से कोई पॉजिटिव न्यूज आने वाली होगी, कुछ आ जाएगी, भाई वो मीडिया वाले उनको कुछ भी पता होगा, कल वो न्यूज कहने वाले होंगे, आज कह देंगे भाई ये स्टॉक खरीद लो, कल आकर न्यूज बक देंगे, एक पकड़ा गया था ना, तो ये तो करेंगे, वो अपने रिलेटिव्स को कमवाएंगे। आप थोड़ी हो उनके कोई खास, आप तो व्यूअर हो, आप देखो चिकनी चुपड़ी बातें सुनो, और सुनने वाले भी बहुत हैं, आपको पता है। मुझे पता चलता है ना कि जब सवाल इस तरीके के आ रहे हैं, इतने ज़्यादा सवाल IDEA पे, सर IDEA पे वीडियो चाहिए, सर IDEA पे, भाई आप लोग इतना सम्मान देते हो, बहुत अच्छी बात है, आप लोग भरोसा करते हो कि हम वीडियो बनाएंगे, बहुत अच्छी बात है, मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, आप लोग भरोसा करते हो इसीलिए बोलते हो। लेकिन मैं ये जो आपका दिल तोड़ता हूँ ना, मतलब कड़वी कड़वी बातें बोल के, इसलिए नहीं तोड़ता कि आप मत भेजो रिक्वेस्ट, इसलिए बोलता हूँ कि अब सुधर जाओ भाई। मैं मार खाकर आपको ये बात बता रहा हूँ, बहुत मार खाया हूँ, बहुत।
और आपको गाना सुनाया था ना कि स्टॉक आपसे कहेगा, आप स्टॉक से कहोगे कि कुछ ऐसा कर कमाल की तेरा हो जाऊं। ये कमाल करते हैं स्टॉक, ये कमाल करते हैं, ये कमाल करते हैं, और आप इनके यहीं पर होते हो जब वो एकदम बेवफाई के मतलब होता है सबाब पे होते हैं कि अब तो मुझे धोखा देना है, कोई तो आओ, कोई तो आओ, मुझे धोखा देना है। होते ना कुछ लोग रियल लाइफ में भी, तो बिल्कुल वही, कुछ ऐसा कर कमाल की तेरा हो जाऊं, और जैसे ही आप इनके होगे तुरंत आपको धोखा देकर गिर पड़ेंगे आपके पैरों में। और जब कोई पैरों में गिर गिर पड़ता है तो आपको पता है आपकी जेब से पैसा जाना ही होता है। ठीक, समझ गए बात को? तो एक गाना आज आपको और दे रहा हूँ। देखो माहौल थोड़ा सा ठंडा बनाना पड़ता है, नहीं तो बहुत से लोग बुरा मान जाते हैं। लेकिन एक चीज़ एक चीज़ मैं आपसे कहता हूँ भाई, पैसा कमाने आए हो, मूड हल्का रखो, और तभी हो पाएगा जब स्टॉक अच्छा रखोगे। ठीक, मैंने भी आपको जनवरी में पोर्टफोलियो सजेस्ट किया था, जनवरी जनवरी का ही हाल है ना, जनवरी में मैंने भी आपको पोर्टफोलियो सजेस्ट किया था। मैं तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ भाई, मैं कह रहा हूँ कि जो भी एक नॉर्मल रिसर्च मैं आपको कहता हूँ, एक चीज़ आप कर लीजिए। मैं इसीलिए मैं देखो आप लोग कुछ भी मानो, लेकिन चीज़ों को जब एक वीडियो बनाने के लिए कोई कोई क्रिएटर हो सकता है छः छः घंटे मेहनत किया हो, और जब भी मैंने आपका पोर्टफोलियो बनाकर अगर आपको दिया था, ठीक, तो उसके पीछे की दस दस दिन की मेहनत होती है, स्टॉक्स ढूंढ कर लाने होते हैं कि जो अब परफॉर्म करेंगे। इसलिए निफ्टी अगर पाँच परसेंट आठ परसेंट ऊपर गई तब हमारा पोर्टफोलियो तीस परसेंट चालीस परसेंट ऊपर गया है। इसके पीछे की मेहनत को आपको समझना होगा। एक क्रिएटर मेहनत कर रहा है तो आप भी कर सकते हो, क्योंकि वही चीज़ वो आपको सिखा रहा है। मैं एक चीज़ आपको हिंट देकर जाऊंगा, आप एक चीज़ चेक किया कीजिए, जब बाजार पाँच परसेंट ऊपर जाए, स्टॉक्स की लिस्ट बनाइए आप, जो भी आपको पसंद हो, कौन से ऐसे स्टॉक थे जो दस परसेंट ऊपर गए, बस इतना आप काम कर लीजिए। बहुत बड़ा हिंट आपको मैं दे रहा हूँ। बाजार जब पाँच परसेंट ऊपर गई, या फिर आप बाजार की मंथली कैंडल खोलिए, हाई लो लिखिए, हो सकेगा मैं इस पर एक इन डेप्थ एनालिसिस वाली वीडियो बनाऊंगा, आप लोग नीचे बताइएगा, ठीक। और फिर आप लिखिए स्टॉक कहाँ गया, ठीक है, स्टॉक कहाँ गया, स्टॉक बाजार पाँच परसेंट भागी, स्टॉक दस परसेंट ऊपर गया, दस परसेंट नीचे गया, कहाँ गया। और जो भी स्टॉक पीछे बाजार को आउट परफॉर्म किए हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वही आगे भी बाजार को आउट परफॉर्म करेंगे, अनटिल एंड अनलेस कोई सेक्टर वाइज न्यूज ना आ रही हो, ये वो ना हो। उन उन सब चीज़ों को आप कोप अप कर सकते हो, इतना तो कर लो, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आप दोगे इस बाजार में। और इसी बेस पर, बेस तो यही था, बहुत सारी चीज़ें मैं और कैलकुलेट करता हूँ, इसी बेस पर मैंने आपको स्टॉक्स बताए थे। तो अब बताइए आपको किस पे भरोसा करना है? अपने ऊपर आप भरोसा करोगे कि आप खुद अपनी रिसर्च कर सकते हो, या कोई टीवी वाला आपको बता दिया हाँ भाई खरीदो तूफान मचेगा, बहुत बड़े बड़े टारगेट आएंगे, कोई ब्रोकरिंग ब्रोकिंग एजेंसी आकर आपको बता देगी, तब सोचा कीजिए आप कर क्या रहे हो। एक गाना आपको और दे रहा हूँ इसीलिए, कौन सा, कि मिलते मिलते हंसी वादियों में कुछ हो गया तो क्या करोगे, कुछ ऐसा है ना एक गाना। ये हंसी वादियाँ हैं आपके लिए बनाई जाती हैं। फिर अनजाने में जाने तमन्ना, पैसा बर्बाद हो जाएगा और फिर फिर रोना पड़ता है, फिर बहुत तकलीफ होती है। एक बार सोच कर देखिए कि रिटेल इन्वेस्टर के पास यहाँ ट्रांजैक्शन हुआ है या नहीं। वो बेचारा लेकर बैठा है, लेकर बैठा है, ठीक। सामने वाले को कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, हम हमको कोई फर्क पड़ेगा? मैं आपको कोई भी आ, स्टॉक बता दूं अभी, हाँ भाई ये खरीदो ऊपर जाएगा, बहुत ऊपर जाएगा। अब एक तो चांस है कि वो ऊपर चला जाए, मैं आपका हीरो, ठीक है। एक चांस है कि वो ऊपर चला जाए, मैं आपका हीरो बन गया। एक चांस है कि वो गिर जाए, गिर जाएगा तो आप मेरा क्या कर लोगे, क्या कर लोगे? मैं तो शुरू शुरू में बोल देता हूँ ना भाई साहब, डिस्क्लेमर, क्या कर लोगे मेरा, क्या कर लोगे किसी और का, क्या कर लोगे किसी टीवी वाले का, कुछ कर लोगे नहीं। पैसा आपका जलेगा, बर्बाद आप होगे, पैसा आपका राख हो रहा है। तो भाई जब आपका पैसा है, जिम्मेदारी कौन लेगा? आप लोगे ना। सीखो, समझो चीज़ों को, समझे? किसी के पीछे भागना नहीं है। और अगर किसी को मतलब किसी को समझ रहे हो कि हाँ मैं इसको फॉलो करूंगा, तो उसकी कुछ पास्ट परफॉर्मेंस को देखा करो। कौन सा टीवी वाले बहुत हितैषी हो गए रिटेल इन्वेस्टर के? एक पकड़ा तो गया ना, रिटेल इन्वेस्टर को लूट लूट के चूस गया, ठीक। तो सोचो और समझो। आई होप कि देखो जेन्युइन क्वेरी हो, आप लोग भेजो, अच्छी बात है, लेकिन IDEA पे इतनी ज़्यादा क्वेरीज आ जाएं कि मुझे उस पर मजबूरी में वीडियो बनाना पड़े, तो ये चीज़ सच में बुरी फील होती है। बुरी होता है ना, बुरी टाइप की फीलिंग आती है। कर क्या रहे हो भाई आप लोग? आप लोग ये नहीं कह सकते हो अब कि आपको अच्छे शेयर्स की लिस्ट नहीं पता है। मैंने अपने चैनल पे आपको डेढ़ सौ शेयर्स की लिस्ट बड़े प्यार से खुल्लम खुल्ला बताई हुई है। आप उनमें से स्टॉक सेलेक्ट करो, एक्यूमुलेशन जोन पे खरीदो, बाजार पाँच परसेंट भागेगी, आपका स्टॉक छः परसेंट चलना ही चलना है, चलना ही चलना है। बस कोई बुरी न्यूज़ पे ना खरीद लेना कि कोई बुरी न्यूज़ आई आप स्टॉक लेकर खरीदे हो, इतना काम नहीं कर सकते तो भाई पैसा कमाने के हकदार आप नहीं हो, ठीक। अलर्ट हो जाइए, अलर्ट हो जाइए, कोई नहीं खड़े खड़ा होगा आपके साथ। सब सब आपको ऐसे ही डिस्क्लेमर दे देते हैं, भाई मैं भी देता हूँ, मजबूरी है, मजबूरी है हमारी, समझा कीजिए बात को। मिलेंगे फिर से वीडियो में। अगर कुछ कुछ बात दिल को चीर गई हो तो मैं माफ़ी तो नहीं मांग सकता, लेकिन एक चीज़ ज़रूर कहूँगा कि आप अपने पैसे पे बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हो, अगर मेरी बात आपको बुरी लग रही है तो, ठीक। और हो सकता है कि आप बहुत जगह सही हो जाओ, मैं बहुत जगह गलत हो जाऊं, लेकिन एक चीज़ है, हम कबाड़ खरीद के बर्बाद नहीं होंगे, हम हीरा खरीद के बर्बाद होंगे, अगर होना ही है तो। बाकी आपको पता है कि जो हीरा खरीदता है वो बर्बाद होता है कि आबाद होता है। मिलेंगे फिर से, नमस्कार।